तो आज में आपको ऐसे बजेट स्मार्टफोन बताऊंगा जो 10,000 के अंडर आपको मिल जाएंगे इसमें आपको आईली रेम और अच्छे टाइट प्रोसेसर देखने को मिल जाएंगे इन फोन्स की कास बात यह है कि इसमें आपको गेमिंग परफोर्मेंट्स और जो भी चीजे डेली यूज में आप करते हैं आपको बहुत ही डीसेंट कॉलिटी में मिल जाएगी तो चलिए बीना टाइम वेस्ट किये चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो गाइज आज के लिस्ट की थर्ड नंबर के फोन का नाम है मोटो जी टेन पावर इसमें आपको 6.5 इंच का LCD HD plus display देखने को मिल जाता है और इसमें आपको 4 GB RAM और 64 GB internal storage भी देखने को मिल जाती है और इसमें आपको 6000 mAh की battery capacity मिल जाती है इसमें आपको back side में fingerprint sensor भी देखने को मिल जाता है और बात करें तो इसके कैमेरे में आपको 48 प्लस 8 प्लस 2 प्लस 2 मेगापिकसल का Quad Setup देखने को मिल जाता है और इसमें आपको 8 मेगापिकसल का Front कैमेरा देखने को मिल जाता है तो चलिए चलते हमारे 2nd नंबर के Phone की ओर तो आज की लिस्ट के सेकेंड नंबर के डिवाइस का नाम है Realme Narzo 30 है जिसमें आपको 6.5 इंच की LCD डिस्प्रेय देखने को मिल जाती है और इसमें आपको Helio G85 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है तो बात करें इसके RAM की तो इसमें आपको 4GB RAM और 64GB ROM देखने को मिल जाती है और इसमें आपको 6000 इमेज की Massive बेटरी देखने को मिल जाती है और इसमें आपको 13 प्लस 2 मेगा पिक्सल का Dual Camera Setup देखने को मिल जाएगा और फिर Front में आप देखे तो इसमें आपको 8 मेगा पिक्सल का Selfie Shooter देखने को मिल जाएगा और इसकी प्राइज है 10,000 तो चलिए चल लास्ट डिवाइस की और तो आज की लिस्ट के First and Last डिवाइस का नाम है Poco M3 जिसमें आपको 6.53 इंच की LCD Full HD Plus डिस्प्ले देखने को मिल जाती है इसमें आपको 6 GB RAM और 64 GB internal storage देखने को मिल जाती है फिर आपको अगर बेटरी की बात करू तो इसमें आपको 6000 इमेज की बेट प्लस 2 Megapixel का triple camera setup देखने को मिल जाता है इसमें आपको 8 Megapixel का front camera देखने को मिल जाता है और बात करें इसके back side की तो इसमें आपको fingerprint sensor भी देखने को मिल जाएगा और इसकी price है 10,999 रूपीस अगर आप इस कोफर में buy करते हैं तो इसकी price आपको 10,000 में मिल जाएगा तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को subscribe कर दीजिए और like बटन पर भी click कर दीजिए और अगर आपको और कोई topic या फिर कुछ queries हो तो नीचे आप comment करके लिख सकते है thanks for watching